नमस्कार, IndSamachar में आप सभी का स्वागत है। सर्वप्रथम सभी को गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज की मुख्य खबरों के प्रायोजक हैं करियर कॉलेज। राजधानी में इस बार गणेश उत्सव की धूम नजर नहीं आएगी। कल से शुरू हुए उत्सव में सिर्फ घरों पर ही गणेश प्रतिमाओं का विसर्जन होगा। झांकियां और रैलियों पर रोक लगा दिया गया है। कलेक्टर का सख्त आदेश है कि सभी सार्वजनिक कार्यक्रम सितंबर तक पूरी तरह प्रतिबंधित रहे। भारतीय जनता पार्टी के सदस्यता अभियान में फिर एक बड़ी जानकारी सामने आ रही है। नौ विधानसभा क्षेत्रों के सिंधिया समर्थक 12,000 कांग्रेस कार्यकर्ता भाजपा में शामिल हो चुके हैं। भाजपा नेताओं का दावा है कि दो दिन में अन्य विधानसभा क्षेत्रों के भी कई कांग्रेसी भाजपा में शामिल हो जाएंगे। मुरैना में केएस ग्रुप के तीन ठिकानों पर सीबीआई छापे। 938 करोड़ लोन के मामले में केएस ग्रुप डिफॉल्टर है। सीबीआई की तीन टीमों ने केएस ग्रुप के मुरैना व एक टीम ने दिल्ली स्थित ऑफिस में एक साथ की कार्रवाई। सीबीआई जांच में सामने आया है कि ऋण की रकम का दुरुपयोग किया गया है। प्रदेश में कोरोना का प्रकोप निरंतर जारी है। रोज बड़ी संख्या में प्रदेश भर में से मरीज मिलते जा रहे हैं। प्रदेश में आज कोरोना ने अपने पिछले सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। एक ही दिन में कोरोना के 1226 नए मामले सामने आए हैं। पिछले 24 घंटों में सबसे ज्यादा पॉजिटिव केसेस वित्तीय राजधानी इंदौर में से निकले हैं। यहां 180 नए लोग पॉजिटिव पाए गए। दूसरे नंबर पर है ग्वालियर। ग्वालियर में 160 नए लोग संक्रमित पाए गए और तीसरे नंबर पर है राजधानी भोपाल। भोपाल में 135 नए लोग संक्रमित पाए गए। एमपी बोर्ड में इस बार नौवीं से बारहवीं की परीक्षाओं का होगा ऑनलाइन मूल्यांकन। तिमाही परीक्षाएं भी हुई कैंसिल। एक सितंबर से एमपी बोर्ड ऑनलाइन शिक्षण स्तर की शुरुआत होने जा रही है। इस संदर्भ में मंडल के अध्यक्ष ने जिला शिक्षा अधिकारी को दिए हैं निर्देश। आइए अब जान लेते हैं मौसम का हाल। आज प्रदेश में mausamvibhag ने अब तक का सबसे बड़ा अलर्ट जारी कर दिया है। राजधानी भोपाल सहित प्रदेश के रायसेन, विदिशा, रतलाम और रीवा जिले में नदी और नाले उफान पर आ गए हैं। वहीं कई शहरों में निचली बस्तियों में पानी भर आया है। प्रदेश के कुछ हिस्सों में रेल और सड़क मार्ग बुरी तरह प्रभावित हुआ है। मध्य प्रदेश के mausamvibhag ने भारी से भी बहुत भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है। प्रदेश की मुख्य खबरों के प्रायोजक थे करियर कॉलेज। देश और दुनिया की बाकी बड़ी खबरों के लिए देखते रहें IndSamachar। धन्यवाद।